नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है अच्छे ही होंगे। दोस्तों, हमारी आज की वीडियो का टाइटल है Mijbil the otter. तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, ये स्टोरी शुरू होती है ईयर 1956 से, जब ऑथर का डॉग मर गया था और उसके मरने के कुछ दिन बाद ही ऑथर का बसरा जाना हुआ। दोस्तों, बसरा साउथ Iraq में एक सिटी है। वहाँ ऑथर को महसूस होने लगा कि बिना किसी पेट के वो बिल्कुल अकेला महसूस कर रहा था। तो उसने डिसाइड किया कि वो एक पेट रखेगा, लेकिन इस बार डॉग की बजाय उसने otter रखने के लिए सोचा। Otter एक तरीके का एनिमल ही होता है जो ज़्यादातर साउथ Iraq की नदियों के आसपास दलदलों में पाया जाता है। ऑथर को otter पालने का आइडिया इसलिए भी आया क्योंकि ऑथर बेसिकली स्कॉटलैंड में कैमिसफेरना नामक जगह से बिलोंग करता था। कैमिसफेरना नामक जगह वाटर के आसपास सराउंडेड थी, यानी उसके आसपास नदियाँ वगैरह हैं और otter बेसिकली पानी के आसपास ही रहना पसंद करते हैं। उन्हें पानी के साथ खेलना, पानी में रहना बहुत पसंद होता है, इसीलिए उसको ये नया आइडिया बहुत भाया। जब ऑथर ने अपनी otter पालने के इंटेंशन अपने फ्रेंड के साथ शेयर करी तो उसके फ्रेंड ने उसे ये रिकमेंड किया कि यहाँ पे मार्शेज नाम की जगह है जहाँ पे टिग्रिस नदी के आसपास otter इजीली मिल जाते हैं और Iraq के जो अरब्स हैं वो उन्हें पालते भी हैं। क्योंकि ऑथर स्कॉटलैंड से बिलोंग करता था, इसीलिए Iraq से स्कॉटलैंड otter को ले जाना इतना इजी नहीं था। इसके लिए उसे वहाँ से कंफर्मेशन चाहिए थी। इसीलिए ऑथर और उसके फ्रेंड दोनों ने otter पालने की सोची थी। दोनों ने मेल डाला। हालांकि उसके फ्रेंड का मेल तो आ गया, लेकिन ऑथर का मेल अभी तक नहीं आया। कुछ टेक्निकल ग्लिचेस की वजह से ये डिले और तीन दिन तक खींच गया। फाइनली उसके फ्रेंड ने ये डिसाइड किया कि वो यहाँ से जा रहा है और वो दोनों एक हफ्ते के बाद फिर मिलेंगे। अब पाँच दिन के वेट करने के बाद आखिरकार उसका मेल अराइव हो गया। जैसे ही नरेटर ने मेल रिसीव किया, वो अपने बेडरूम में गया उसको पढ़ने के लिए। जैसे ही वो अपने रूम में गया, वहाँ पर ऑलरेडी दो अरब थे जिनके हाथ में एक थैला था। वो थैला बार बार ट्विस्ट कर रहा था, हिल रहा था। जैसे ही ऑथर ने ये थैला खोला, ऑथर बताता है कि यहाँ से उसकी ज़िंदगी का नया फेज़ शुरू हो गया। दोस्तों, इस थैले में कोई और नहीं बल्कि otter था। जैसे ही नरेटर ने उस थैले को खोला तो otter उसमें से बाहर आया और फ्लोर के ऊपर इधर उधर लुढ़कने लगा। ये otter दिखने में बिल्कुल एक छोटे ड्रैगन की तरह दिख रहा था, जिसके ऊपर पूरे तरीके से मिट्टी ऊपर नीचे चारों तरफ मिट्टी सनी हुई थी। क्योंकि otter ज़्यादातर दिखने में ब्राउन कलर के ही होते हैं, इसीलिए ऐसा लगता है कि उनके ऊपर मिट्टी पूरी सनी हुई है। हालांकि वैसे मिट्टी उसके ऊपर थी भी, लेकिन उसकी स्किन भी चॉकलेट ब्राउन कलर थी।
हालांकि इस प्रोसेस में तकरीबन एक महीना और लग गया, जब प्रॉपर क्लीनिंग और वॉशिंग के बाद उस otter का एक्चुअल कलर सामने आया। ऑथर ने इस otter का नाम Mijbil रखा, इन शॉर्ट Mij. Mijbil एक तरीके की ऑटर्स की रेस होती है जिसको जूलॉजिस्ट लूट्रोगेल पेरिस्पिक्लेटिया मैक्सवेली ने डिस्कवर किया था, इसीलिए इसको मैक्सवेल्स otter भी बोला जाता है। Otter को दो या तीन दिन और लग गए अपने आसपास के सराउंडिंग्स को समझने में और उसमें इंटरेस्ट लेने में। ऑथर ने जैसे अपने डॉग के लिए बेल्ट बनाई थी, वैसे ही Mijbil के लिए भी बेल्ट बनाई। उसने जब उसको बाथरूम में देखा तब उसने देखा कि Mijbil बहुत ही आराम से, बहुत ही मज़े से वाटर के साथ खेल रहा है। वो बार बार पानी के अंदर और बाहर हिपोपोटामस की तरह कभी जंप करता, कभी रोल करता। ज़्यादातर ऑटर्स को मूविंग वाटर ज़्यादा पसंद होता है, इसीलिए जब जब Mijbil को स्टिल वाटर दिखाई देता तो वो बहुत ज़्यादा गुस्से में आ जाता। वो उसके अंदर बैठता और ज़ोर ज़ोर से छपाक छपाक मारता, जिससे सारा का सारा पानी बाहर आ जाता। दो दिन के बाद जब ऑथर अपने बेडरूम में आया तब उसने देखा कि otter उसके बेडरूम से निकलकर अपने आप बाथरूम में चला गया है और बाथरूम में जाकर उसने अपने आप अपने पंजों से टैप खोलने की कोशिश करी। हालांकि ऑथर ये देखकर हैरान था कि उसने टैप खोलकर पूरा बकेट पानी से भर दिया, क्योंकि ये उसके लिए लकी था कि उसने टैप जो है वो राइट डायरेक्शन में खोला था, क्योंकि कई बार वो गलत डायरेक्शन में खोल देता था, जिसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा इरिटेट हो जाता था जब उसे पानी नहीं मिलता था। धीरे धीरे करके otter और भी चीज़ें सीखने लगा। अब ऑथर जब उसको उसके नाम से पुकारता तो वो सीधा अपने नाम को सुनने के बाद उसके पास जाता। Mijbil खेलने का बहुत ज़्यादा शौकीन था। वो अपना ज़्यादातर टाइम बॉल के साथ खेला करता था। कभी उसको आगे धकेलता, कभी पीछे की तरफ धकेलता, कभी चारों तरफ रूम के अंदर वो बॉल के साथ खेलता ही रहता। जनरली ज़्यादातर ऑटर्स एक तरफ पीछे की तरफ ले जाते हैं और उनको जो भी ऑब्जेक्ट अपने आसपास मिलता है उसके साथ वो जगल करते हैं, उसके साथ खेलते हैं। Mijbil के अंदर भी यही चीज़ थी। Mijbil को भी अपने आसपास कोई भी चीज़ मिल जाती थी, चाहे वो मार्बल हो या फिर बॉल हो, वो उसके साथ खेलता और उसको जगल करता था। वो ये कोशिश करता है कि वो उसको फ्लोर पर ना गिराए, उसको जगल करता रहे। बसरा के अंदर कुछ दिन शांतिपूर्ण बिताने के बाद अब टाइम था Mijbil को वापस इंग्लैंड ले जाने का। ऑथर हालांकि इस चीज़ को लेकर काफ़ी घबराया हुआ था, क्योंकि उसे ये समझ नहीं आ रहा था वो Mijbil को कैसे अपने साथ ले जाएगा। ब्रिटिश एयरलाइंस ने अपने साथ एनिमल्स को लाने के लिए रिफ्यूज़ किया हुआ था, मना किया हुआ था, इसीलिए ऑथर को दूसरी एयरलाइन बुक करनी पड़ी। वहाँ पे उसको ये इंस्ट्रक्शन मिली हुई थी कि अगर उसको अपने साथ एनिमल्स को लाना है तो वो 18 इंच स्क्वायर के एक बॉक्स में, जो कि उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, उसमें अपने एनिमल को डालकर ला सकता है। हालांकि ये फ़्लाइट भी बसरा से डायरेक्टली इंग्लैंड की नहीं थी, पहले उसको बसरा से पेरिस जाना था और फिर पेरिस से London जाना था। जैसे कि एयरलाइन ने डिमांड किया था, नरेटर ने एक बॉक्स बनाया Mijbil के लिए और एक घंटे पहले उसने सारी तैयारियां कर ली ताकि उसको कोई दिक्कत ना हो।
अब जब नरेटर उसको बॉक्स के अंदर छोड़कर चला गया, कुछ देर बाद जब वो वापस आया तो वो देखकर डर गया। बॉक्स के अंदर से खून निकल रहा था। उसके एयर होल्स में से धीरे धीरे करके ब्लड की ड्रॉप्स आ रही थी। वो एकदम से पैनिक हो गया और उसने बॉक्स को खोला। उसने देखा बॉक्स के अंदर की सारी इनर लाइनिंग को Mijbil ने फाड़ दिया था। नरेटर ने सारे पीसेस को अलग अलग किया क्योंकि वो पीसेस के ऊपर मेटेलिक लाइनिंग बनी हुई थी। बॉक्स को साफ़ किया और दोबारा से सारी चीज़ें अरेंज करी। हालांकि अब सिर्फ उनके पास फ़्लाइट टेक ऑफ करने के लिए दस मिनट ही बचे थे। उसको दस मिनट के अंदर पाँच मील का डिस्टेंस भी कवर करना था। इसीलिए उसने फटाफट Mijbil को बॉक्स में रखा, उसकी ऊपर की लिड बंद करी और फटाफट वहाँ से चला गया। अब फटाफट वो कैब में बैठा और जैसे तैसे फ़्लाइट टेक ऑफ करने से पहले वो पहुँच गया। वहाँ पहुँचकर जो ऑफिशियल्स खड़े हुए थे वो उसको देखकर काफ़ी नाराज़ हो रहे थे क्योंकि वो थोड़ा सा लेट हो गया था। जैसे तैसे जब वो अपनी सीट के ऊपर पहुंचा तो उसने Mijbil का फूड पैकेज जिसमें मछलियाँ थी वो पैकेज उसने air hostess को रेफ्रिजरेटर में रखने के लिए दे दिया और उसने air hostess को अपने साथ हुआ इंसिडेंट भी डिटेल में बताया कि किस वजह से वो इतना लेट हो गया था। Air hostess का नेचर काफ़ी अच्छा था। उसने उसकी सारी बात बड़े ध्यान से सुनी और उसने ऑथर को एडवाइस भी किया कि वो अपने बॉक्स को अपनी गोदी में रख ले। जैसे ही ऑथर ने Mijbil के बॉक्स को अपनी गोदी में रखा, वैसे ही Mijbil फ्लैश की तरह एकदम बाहर भागता हुआ गायब हो गया। पूरे एयरक्राफ्ट के अंदर चीखने और चिल्लाने की आवाज़ें आने लगी। चूहा चूहा चूहा, हर जगह से आवाज़ें आने लगी। ऑथर पैनिक होने लगा और वो इधर उधर Mijbil को ढूंढने लगा। लास्ट में उसने Mijbil को एक सफ़ेद पगड़ी पहने वाले सरदार जी के पैरों के नीचे से जाते हुए देखा। खैर, air hostess ने ऑथर को बोला कि आप अपनी सीट के ऊपर बैठ जाओ, मैं आपके लिए उस एनिमल को ढूंढ के आपको वापस कर देती हूँ। तो ऑथर को उसका ये आइडिया भी ठीक लगा। Air hostess के रिक्वेस्ट करने के बाद ऑथर अपनी सीट ऊपर वापस बैठ गया। अब वो अपनी आंखों से इधर उधर otter को ढूंढने लगा। धीरे धीरे करके otter वापस उसके पैरों के पास आ गया और उसके घुटनों पे चढ़कर उसके फेस के पास आ गया। फाइनली Mijbil वापस आ गया। Mijbil और ऑथर London में एक महीने के लिए रहे। वहाँ पे Mijbil ने कई सारी गेम्स खेली, जैसे वो आमतौर पे ping pong balls, marbles, rubber fruit और टेरापिन शेल्स के साथ खेला करता था। पिंग पोंग बॉल की वजह से वो हमेशा बिजी रहता। मैक्सवेल ने, यानी कि जो ऑथर था, उसका सूटकेस उसी journey के ऊपर डैमेज हो चुका था, क्योंकि जब ऑथर जब बसरा से London की तरफ आया था तब उस journey के ऊपर उसका सूटकेस डैमेज हो चुका था, जिसकी वजह से एक एंड ऊपर की तरफ उठ गया था और एक एंड नीचे की तरफ चला गया था, जिससे एक स्लोप बन गया। Mijbil क्या करता, ऊपर वाले एंड की तरफ बॉल को रख देता और उसको नीचे की तरफ आने देता।
और जैसे जैसे वो नीचे आती, उससे पहले वो फटाफट दूसरे एंड की तरफ भाग जाता और बॉल को सरप्राइज़ करने के लिए उछलने की कोशिश करता और फिर दोबारा दूसरे एंड से वो यही करता, दूसरी एंड की तरफ दोबारा से बॉल हिट करता। इस तरीके से उसने अपने आप को एक गेम के अंदर एक बिज़ी कर लिया था और ये नई गेम भी उसी ने इन्वेंट करी थी। ऑथर Mijbil को अपने London वाले रूम के बाहर अक्सर वॉक करवाने और एक्सरसाइज करवाने के लिए ले जाया करता था। London की स्ट्रीट्स पर otter ऐसे चलता था जैसे पुराने स्कूल के बच्चे एक पर्टिकुलर फैशन में चलते हैं, जैसे वो इधर उधर इधर उधर घूम कर चलते हैं, वैसे ही otter बड़ी मस्ती में चलता था। इसके अलावा ऑथर के फ्लैट के साथ एक स्कूल भी था जो कि प्राइमरी स्कूल था। उसकी दीवार दो फीट से ज़्यादा ऊंची नहीं थी, तो अक्सर Mijbil क्या करता, उस दीवार के ऊपर कभी कूदता कभी इधर उधर उछलता रहता, जिसकी वजह से स्कूल के स्टूडेंट्स और स्टाफ उसको देखकर काफ़ी अट्रैक्ट होते थे। क्योंकि London जैसी बड़ी सिटी के अंदर आपको otter जैसे एनिमल बहुत बहुत रेयर देखने को मिलेंगे, इसीलिए जब ऑथर otter को लेकर सड़कों पर घूमता तो लोग अलग अलग तरीके के गैसेस करने लगते। कई लोग उसको मुस्टलिन समझते, कई लोग उसको मोंगूस समझते, कई लोग विजल समझते, स्टोट समझते, मिंक समझते और ना जाने क्या क्या समझते। लोग अलग अलग एनिमल्स के गेसेस otter को देखकर करते थे। ज़्यादातर लोग otter को देखकर या तो बेबी सील बोल देते थे या फिर स्क्वेरल बोल देते थे। इनमें से कुछ लोग Mijbil को हिप्पोपोटामस, बिएवर, लेपर्ड और वॉलरस भी बोलते थे। किसी को नहीं पता था कि ये कौन सा एक्चुअल एनिमल है। लेकिन इतने सारे गैसेस करने के बाद आज तक किसी ने भी ये गेस नहीं किया कि ये एक otter है। तो उम्मीद है दोस्तों आपको इस चैप्टर का एक्सप्लेनेशन समझ में आ गया होगा।